जय हिंद प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे नौ सौ तिरपन बच्चों, क्या नौ सौ तिरपन कक्षा नौवीं परीक्षा 2021 और 22 जो आपकी होने जा रही 16 मार्च, यानी कि आज से दो दिन बाद। ठीक बच्चों, आज से दो दिन बाद जो परीक्षा होने जा रही है उसमें आपको ध्यान देना है बच्चों, जो क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ वही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। ध्यान दीजिए बच्चों, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एम सत्ताईस सौ जीरो सात चार सी मैथमेटिक्स कक्षा नौवीं के लिए है बच्चों। आप लोग ध्यान दीजिए, समय बच्चों आपको तीन घंटे दिया जाएगा, क्वेश्चन तेईस रहने वाले हैं। और बच्चों पूर्णांक की बात करें तो पूर्णांक आपके अस्सी के रहने वाला है बच्चों, आप लोग कुछ भी मिस मत करके आइएगा। देखिए कुछ निर्देश दिए गए हैं, सभी प्रश्न करना अनिवार्य, कोई भी प्रश्न आप मत छोड़िएगा। एक से पाँच तक बच्चों वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न होने वाले हैं बच्चों, ध्यान दीजिएगा। छः से तेईस तक आंतरिक विकल्प वाले प्रश्न होंगे, मतलब इसमें अथवा भी प्रश्न देखने को मिलेगा। तो चलिए हम लोग ज़्यादा बातें ना करते हुए डायरेक्ट हम लोग प्रश्नों की स्टार्ट करते हैं। और आज हम लोग एक से लेकर तेईस तक का पूरा हल देखने वाले हैं, तो आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, अंत तक वॉच कीजिएगा बच्चों, ठीक है। ठीक है, सही विकल्प चुनकर लिखिए बच्चों। पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है सही विकल्प चुनकर लिखिए। दी गई आकृति में छायांकित भाग भिन्न के रूप में होगा, अब भिन्न के रूप में इसको दर्शाना है। कितने भाग यहाँ पर देखो, एक भाग छाया हुआ है, कितने टोटल भाग हैं चार, तो एक बटे चार आपका हो जाएगा राइट आंसर। ये आपका देखो सी ऑप्शन सही हो गया। अब देखो अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी पर अपरिमेय संख्या है बच्चों? क्या अपरिमेय संख्या है? <clears throat> ते तो हमारा परिमेय संख्या है, ये भी हमारा परिमेय संख्या है, ये भी हमारा परिमेय संख्या है, लेकिन एक बटा रूट टू हमारा क्या है, अपरिमेय संख्या है। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को जाते हैं, शून्य बहुपद की घात। कभी भी आपसे वाला प्रश्न कर दे शून्य बहुपद की घात, तो आप लोग हमेशा बताइएगा कि अपरिभाषित होती है क्या, यानी कि परिभाषित नहीं है बच्चों, क्या परिभाषित नहीं है। ठीक है, आप लोग इसे डट लीजिएगा। शून्य बहुपद की जो घात होती है बच्चों परिभाषित नहीं है, ध्यान दीजिएगा इस बात को, ठीक है। अब देखिए क्या है, बिंदु माइनस दो कामा माइनस तीन किस चतुर्थांश में स्थित है। एक बार मैं आपको चतुर्थांश समझा देता हूँ, ध्यान दीजिएगा सभी बच्चे। चलिए एक बार देख लीजिए सभी लोग। देखिए ये वाली रेखा होती है हमारी प्लस की, ये वाली रेखा होती है हमारी प्लस की, ये वाली रेखा होती है हमारी माइनस की, ये वाली रेखा हमारी क्या होती है माइनस की। ये तो क्लियर है सभी बच्चे को, यानी किसी को डाउट हो तो बताओ भाई, नहीं डाउट ना, चलिए अच्छी बात है। अब ध्यान दीजिए ये वाला पहले लिखते हैं तो ये प्लस कामा प्लस ये हो गया, यानी कि एक्स अक्ष की रेखा पहले लिखेंगे तो ये हमारी माइनस, ये वाला प्लस, दूसरा चतुर्थांश हो गया, ये माइनस, ये माइनस तीसरा चतुर्थांश हो गया। अब ध्यान दीजिए ये वाला प्लस, ये वाला माइनस, चतुर्थ चतुर्थांश हो गया। ये प्रथम चतुर्थांश होता है बच्चों, ये द्वितीय चतुर्थांश होता है, ये तृतीय चतुर्थांश होता है, ये हमारा होता है चतुर्थ चतुर्थांश। अब चलिए चिन्ह को मिलाइए भाई, अब चिन्ह को मिला लीजिए। अब देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है भैया, ध्यान दीजिएगा, क्या यहाँ पर वो माइनस दो माइनस दो, चिन्ह देखिए क्या माइनस माइनस, तो किस चतुर्थांश में, तृतीय चतुर्थांश में, तो तृतीय चतुर्थांश आपका हो गया राइट आंसर बच्चों, टिक कर लीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न में गर्दा उड़ाते हैं भाई, ध्यान दीजिए। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, A X plus B Y, क्या A X plus B Y plus C बराबर जीरो के रूप में समीकरण को, समीकरण को कहते हैं, समीकरण को कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए कितने चर हैं, एक्स और वाई, यानी कि दो चर, तो दो चर वाला रैखिक समीकरण कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर दो चर हैं, एक्स और वाई, एक चर एक्स हो गया, एक चर वाई हो गया, इस वजह से हमारे क्या हो गए, दो, दो घा, यानी कि दो चर वाला रैखिक समीकरण हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन उधर ही था, थोड़ा हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कहाँ गए भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर देखिए क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यदि तीन या तीन से अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित हो तो कहते हैं, जैसे मान लेते एक रेखा हो गई, अब एक बिंदु, दो बिंदु, तीन बिंदु, अगर ये मान लेते तीनों बिंदु एक ही रेखा पर हैं तो इसे हम लोग बोलते हैं संरेख। क्या बोलते हैं बच्चों, संरेख बिंदु बोलते हैं। संभाल लीजिएगा, क्या संरेख भी बिंदु बोलते हैं, क्या संरेख बिंदु बोला जाता है, ठीक है ना। चलिए इंग्लिश मीडियम के बच्चे भी ध्यान दे सकते हैं, choose the correct option and write, इसको समझ लीजिएगा बच्चों, आप लोग इंग्लिश मीडियम वाले भी ध्यान दीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए सभी बच्चे, ठीक है ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों, स्क्रीनशॉट ले लें सभी बच्चे। अब देखिए रिक्त स्थान की पूर्ति करना है बच्चों, रिक्त स्थान की पूर्ति करना। पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि यहाँ पर प्रश्न को समझिए, तीन बटे का पाँच, इसको घटाना क्या, माइनस एक बटे का पाँच से, तो नीचे की संख्या बराबर है तो एक लिख लो, ऊपर में से घटा दो, तीन में से एक जाए कितना बचेगा दो, तो दो बटे का पाँच आपका हो जाएगा राइट आंसर। तो दो बटे का पाँच आप लोग लिख लीजिएगा, क्या दो बटे का पाँच आपका हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। एक साइकिल, क्या एक मोटरसाइकिल की कीमत साइकिल की कीमत की दस गुना है, मतलब मोटरसाइकिल की जो कीमत है साइकिल की दस गुना है। यदि मोटरसाइकिल की कीमत, क्या बच्चों, मोटरसाइकिल की कीमत, जो मोटरसाइकिल दी गई है इसकी कीमत हमारी कितना है, ये देखिए यहाँ पर लिखा गया है साठ हज़ार। अब साइकिल की कीमत बोल रहा है तो दस गुना है, मतलब ये वाला दस गुना है साइकिल की कीमत से, तो मतलब दस से इसमें भाग दे दो तो एक जीरो काम खत्म हो जाएगा, कितना बचेगा छः हज़ार। तो छः हज़ार किसका रेट हो जाएगा, साइकिल का रेट हो जाएगा, ठीक है। चलो ये देखो हमने लिख भी दिए हैं। अब देखिए संख्या आर को परिमेय संख्या कहा जाता है यदि इसे पी अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है, जहां पी अपान क्यू एक पूर्णांक है और क्यू जो है जीरो के बराबर नहीं है, तो ये हमारा क्या होता है, एक पूर्णांक होता है बच्चों, ठीक है। तो आप लोग इसे कर लीजिएगा। ठीक है, बहुपद में चर की घात को, ठीक है, बहुपद में चर की घात सदैव एक पूर्ण संख्या होती है, ये बात भी हमारी सही है, मतलब ये बात पूर्ण संख्या होती है, यहाँ पर भरना था पूर्ण संख्या, ठीक है।
अब देखिए प्रश्न क्या है, निर्देशांक तल में एक्स और वाई अक्ष के प्रतिच्छेद बिंदु को कहते हैं तो मूल बिंदु कहा जाता है, जिसका निर्देशांक होता है जीरो कामा जीरो मूल बिंदु कहा जाता है बच्चों, ठीक है। दो चर, देखिए क्या दो चरों वाले रैखिक समीकरण का आरेख किस प्रकार होता है, सरल रेखा होता है। क्या सरल रेखा होता है बच्चों, इसको समझ लीजिएगा। जब दो किरणें एक ही अंतः बिंदु से प्रारंभ होती है उसे क्या कहते हैं, कोण कहते हैं। जैसे मान लेते ये हो गया एक, ये हो गया, यहाँ पर देखिए दो किरणें एक ही बिंदु से प्रारंभ हो रही थी, यहाँ पर एक कोण बन गया ना, ये देखिए नब्बे अंश का कोण बन रहा है, इस प्रकार से इसे बोलते हैं कोण, ठीक है। चलिए भैया नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं और गर्दा उड़ाते हैं बच्चा, गर्दा उड़ा देते हैं भाई। अगला क्वेश्चन इंग्लिश वाले देख लीजिए, ठीक है, इंग्लिश मीडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आ चुका है आपका, सही जोड़ी का मिलान कीजिए। ध्यान दीजिए सही जोड़ियाँ यहाँ पर बनाना है बच्चों। देखिए ये जो दिख रहा है पैंतालीस दशमलव पचहत्तर, जब आप इसे जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पैंतालीस दशमलव पचहत्तर को पैंतालीस दशमलव पचहत्तर का आप जोड़ेंगे सत्तर हो जाएगा, क्या जीरो पॉइंट सत्तर आपका हो जाएगा राइट आंसर। और जब देखिए माइनस चार का गुणा करेंगे जीरो पॉइंट पच्चीस में, पच्चीस चौको, पच्चीस चौको कितना होता है सौ, कितना होता है पच्चीस चौको सौ होता है बच्चों। अब यहाँ पर जब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, पच्चीस चौको सौ, दशमलव कितने अंक बाद, एक अंक बाद, यहाँ पर कितना बचा मेन दस, तो मेन दस आपका हो जाएगा राइट आंसर। यहाँ पर देखो दस हो गया राइट आंसर। चलिए समझ में आ रहा है आपको ना अच्छे से, जिन बच्चों को नहीं समझ में आ रहा है एक बार कमेंट जरूर करेंगे। अब देखिए बयालीस दशमलव चौंसठ है, इसको जोड़ना क्या है छत्तीस, जीरो दशमलव छत्तीस से, तो इसको जब जोड़ेंगे बच्चा ध्यान दीजिएगा, इसे जब जोड़ेंगे यहाँ पर छः चार दस की जीरो हो गया, हाँ जी, उसके बाद तीन छः तीन नौ एक दस की जीरो हो गया, और दशमलव दो अंक पर लगा दो। अब यहाँ पर बयालीस और एक तिरालीस एक हासिल था ये, ये देखो तिरालीस आ गया बच्चों, तिरालीस कहीं पर है क्या, ये देखो तिरालीस हो गया राइट आंसर। अब देखिए प्रश्न क्या है, माइनस अठारह बटे पच्चीस, जब माइनस अठारह बटे पच्चीस जब इसे आप भाग देते हैं अच्छे पूर्वक से तो इसका मान निकल के आएगा, हाँ, मान निकल के आएगा माइनस जीरो पॉइंट बहत्तर निकल कर आएगा। उसका देखिए सात का गुणा करना है माइनस पंद्रह में, तो क्या है यहाँ पर पंद्रह सत्ते एक सौ, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, तो यहाँ पर एक सौ पाँच कर दीजिए बच्चों। यहाँ पर देखो चौवन का भाग देना अठारह में, तो यहाँ पर जब भाग देंगे तो अट्ठाईस बार जाएगा, कितनी बार जाएगा, अट्ठाईस बार जाएगा। इससे आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चे, सभी लोग स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं हम लोग। बहुत ही ताबड़तोड़ प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करते चले आ रहे हैं, तो स्पीड से करना ना। चलिए बहुत ही अच्छे समझ में आ रहे हैं बच्चों को, बहुत खूबसूरत की बात है।
यहाँ पर देखिए एक शब्द या फिर एक वाक्य में उत्तर देना है बच्चों। मोहन के पास एक सौ सत्तावन रुपये तथा सरला के पास बहत्तर रुपये, तो मोहन के पास सरला से कितने रुपए ज़्यादा हैं? चलिए चेक करके बताते हैं भैया। ये लिखा हमने क्या है एक सौ सत्तावन माइनस कर दिया बच्चों क्या, ये हमने कर दिया पचासी। जब आप इसे घटाएंगे सात में से, बच्चों ध्यान दीजिए, सात में से पाँच जाएगा तो कितना बचेगा, बहत्तर है, सॉरी यहाँ पर पचासी नहीं बहत्तर है यार, मिस्टेक का कर रहा हूँ गुरु जी। ये यहाँ पर बहत्तर रुपये ना, बहत्तर कर दीजिए। अब बताइए सात में से दो जाएगा तो कितना बचेगा, पाँच बचेगा। अब पंद्रह है यानी कि पंद्रह में सात जाएगा कितना बचेगा, आठ, यानी कि पचासी आपका हो जाएगा राइट आंसर। देख लीजिए पचासी हमने लिख भी दिया है, ठीक है। चलिए देखिए उत्तर हमने पहले लिख दिया, बाकी समझाने का काम हमारा है, ठीक है। ए त्रिभुज ए बी सी में बी सी आधार तथा ए बी लंब है, तो त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र के रूप में व्यक्त कीजिए। एक बटे दुई, अब इसको क्या करना है, एक बटे का दुई, इसमें देखिए आधार गुणे ऊंचाई यही लिख दिया ए बी, यानी कि ए बी ए क्या हो जाएगा, ये हमने पूरा लिख दिया B C into A B कर दिया है। बहुत ही आसान है, कुछ है नहीं, सूत्र में होता है, आपको पता है सूत्र। अब देखिए सर्वसम आकृतियाँ कहलाती हैं वे सभी आकृतियाँ जिनका आकार और माप बराबर हो उसे हम क्या बोलते हैं, सर्वांगसम आकृतियाँ कहते हैं। वे आकृतियाँ जिनके आकार और माप बराबर हो उसे हम क्या सर्वांगसम आकृति कहते हैं। बच्चों आप लोग इसे समझ लीजिएगा। अगला प्रश्न है क्या, यदि एक चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर हो, क्या बच्चों यदि एक चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का जो योग हो, आ, सम, देखो यदि एक चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर हो तो उसे क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे समांतर चतुर्भुज कहेंगे। क्या कहेंगे बच्चों, समांतर चतुर्भुज कहेंगे। अधिक कोण के माप की परास क्या होती है, तो अधिक कोण की जो अधिक कोण की जो माप की परास होती है बच्चों 900 से 1800 के बीच होती है। क्या 900 से 1800 के बीच होती है बच्चों, आप लोग इसे जरूर समझ लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न आप लोग देख लीजिए क्या है, यदि दो वृत्त परस्पर दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करे तो उसके केंद्र पर उभयनिष्ठ जीवा के लंब समद्विभाजक पर स्थित होता है अथवा नहीं, अथवा इस पर स्थित होता है बच्चों, ठीक है, स्थित होता है। एक संख्या की ऊंचाई एवं तिर्यक ऊंचाई क्रमशः 12 सेमी और 13 सेमी है तो इसके आधार की त्रिज्या हमारी 5 सेमी हो जाती है। आप लोग इसे कर लीजिएगा। चलिए अब जिन प्रश्नों के उत्तर आप सोच रहे थे उन प्रश्नों के उत्तर अब आपको देना शुरू करते हैं। पहले सत्य और असत्य देख लेते हैं दो मिनट के अंदर अंदर, फिर उसके बाद हम लोग शुरू करते हैं। ठीक है, किसी घटना के घटने की जो प्रायिकता होती है एक, एक से अधिक नहीं हो सकती। हाँ, ये बात हमारी बिल्कुल राइट है। जो प्रायिकता का मान होता है जीरो से देखो जीरो के बराबर या फिर जीरो से बड़ा, ठीक है, यानी कि एक एक के बराबर या एक से छोटा, इसे आप लोग याद रखिएगा। जो अधिकतम बारंबारता वाले प्रेक्षण को बहुलक कहा जाता है, हाँ जी ये बात भी हमारी सही है। अर्धगोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल के अनुपात दुई अनुपात तीन होता है, हाँ जी ये बात हमारी सही। जो आप दोनों का सूत्र लिखेंगे और अनुपात में करेंगे तो कट पिट जाएगा, केवल बचेगा दुई अनुपात तीन ही। विषमबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र एस इतना दिया गया है, जहां ए बी सी त्रिभुज की भुजाएं अर्ध परिमाप का असत्य है, ये बात बिल्कुल असत्य है भाई, बिल्कुल असत्य है। केंद्र को केंद्र केंद्र देखो क्या है, केंद्र को वृत्त पर किसी बिंदु से मिलाने वाले क्या मिलाने वाला रेखा खंड वृत्त की त्रिज्या होती है, सत्य है क्या सत्य? सत्य है भैया। एक ही एक ही आधार वाले एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित त्रिभुज क्षेत्रफल के बराबर होता है, ये बात सत्य है, हाँ जी ये बात हमारी सत्य है। तो यहाँ तक तो क्लियर हो गया बच्चों। अब हम लोग अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं जो कि आपसे इम्पॉर्टेंट प्रश्न आपसे पूछ रहा है। देखिए एक एक प्रश्न करूंगा, अथवा वाला करूंगे तो वाला करूंगा, आप लोग जिसको कहें उसको कर दूं मैं। देखिए क्या सात प्लस के देखिए क्या है रूट सेवन, इसको गुणा करना है इतने में। चलिए इसको करके दिखाते हैं किस प्रकार से आप सरल करेंगे। चलिए पहले आप लोग पाँच का गुणा करिए, पाँच तेइया, चलिए यहाँ पर कर रहा हूँ, पाँच तिहाई पंद्रह, उसके बाद देखिए अब यहाँ पर पाँच का गुणा इसमें भी कीजिए, देखिए पाँच दूनी का दस, उसके बाद रूट टू, पाँच दूनी का दस रूट टू, उसके बाद देखिए अब ये, ये पाँच से तो हो गया, अब सात से करते हैं। देखो अब यहाँ पर तीन रूट सात हो गया, उसके बाद यहाँ पर करेंगे जब यहाँ पर देखिए इसका गुणा जब यहाँ पर करेंगे तो एक देखो एक बच्चों थोड़ा समझिएगा, एक दुक्के दो हो जाएगा, थोड़ा यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर सात से गुणा करिए इसमें तो कितना हो जाएगा, एक मतलब प्लस का चिन्ह लगाइए, एक हो जाएगा एक और दो हो जाएगा यहाँ पर दो रूट, और रूट रूट के अंदर गुणा हो जाएगा सात दूनी का चौदह, सात दूनी का चौदह। इस प्रकार से आप कर लेंगे, ये हो जाएगा इसका पूरा हल, सरल हो गया बच्चों, ठीक है, इस प्रकार से सरल किया जाता है। चलिए ये वाला प्रश्न आप लोग देखिए कि स्टेप का था, एक नंबर का है। ये वाला देखिए किस प्रकार से करेंगे, चौंसठ वाला, देखिए चौंसठ वाला ध्यान दीजिएगा, इसकी घात कितना एक बटे दो, चौंसठ का और क्या लिख सकते हैं, आठ ढाई चौंसठ, यानी कि आर की घात कितना हो जाता है बच्चों, दो, आठ के चौ आठ ढाई चौंसठ दो से दो कैंसिल, यानी कि हमारा आठ हो जाएगा राइट आंसर। इस प्रकार से इसे कर लेते हैं। जैसे ये वाला देख लीजिए, अब पाँच का क्यूब कितना होता है, एक सौ पच्चीस ही तो होता है, तो यहाँ पर करेंगे तीन बार और गुणे में तीन, ये तीन से तीन कैंसिल, कितना बचा पाँच। इस प्रकार से आप इन्हें सॉल्व करते हुए चले जाएंगे, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं ना किस प्रकार से सॉल्व करना है बच्चों, ठीक है। चलिए अच्छी बात है।
अब देखिए इसका परिमेयकरण करना है बच्चों, आपको परिमेयकरण करना आता होगा। जैसे मान लेते हैं एक बटे रूट का सावन लिखा है और माइनस में क्या है बच्चों, माइनस में कितना है, एक बटे का रूट सिक्स होना चाहिए यहाँ पर। इस प्रकार से था, इसको आप सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। चलिए आप लोग आसानी से करेंगे, कोई भी बड़ा क्वेश्चन नहीं है। देखिए क्या है, एक बटे सात और दो बटे सात के बीच अपरिमेय संख्या लिखना है भैया, इसको लिख लीजिएगा। अब देखिए बहुपद का गुणनखंड करना है, बहुपद कितना है, बारह x square minus seven x plus one का गुणनखंड कीजिए बच्चों। क्या बच्चों, गुणनखंड करना है। चलिए बच्चों गुणनखंड करके आपको हम बताते हैं किस प्रकार से आप गुणनखंड करेंगे। चलिए गुणनखंड एकदम आसान है, कुछ है नहीं, एकदम बच्चों का खेल है, ध्यान दीजिएगा। तो आप लोग करना क्या है, देखिए जो बारह यहाँ पर, बारह यहाँ पर समझिए, तो बारह हो गया, बारह को ऐसे तोड़ना है बच्चों कि जोड़ने पर कितना जाए, जोड़ने पर पाँच आए, गुणा करने पर बारह आए, तो जोड़ने पर पाँच आए, गुणा करने पर बारह आए, तो आप जोड़ने पर सॉरी जोड़ने पर कितना जाए, सात आ जाए, गुणा करने पर बारह आ जाए, तो चार तिहाई बारह, कितने बच्चों भैया, चार तिहाई बारह। चार को जब बच्चों क्या करेंगे, जोड़ेंगे तो चार तीन सात हो जाएगा, लेकिन गुणा करेंगे तो बारह हो जाएगा। तो आप इस प्रकार से गुणनखंड बनाएंगे, आप लिखेंगे यहाँ पर ध्यान दीजिए बारह एक्स स्क्वायर, यहाँ पर minus minus four x minus three x plus one. अब इसमें से आप कॉमन लीजिए, क्या कॉमन है यहाँ पर, चार और एक्स कॉमन है, तो फोर एक्स कॉमन ले लिए, यहाँ पर कितना बचेगा थ्री एक्स, और यहाँ पर कितना बचेगा माइनस यहाँ पर एक बचेगा, ये हो गया। अब यहाँ से माइनस कॉमन ले लीजिए, माइनस वन कॉमन ले लेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री एक्स, ये वाला माइनस एक हो जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए इन दोनों में क्या कॉमन, ये वाला कॉमन है, तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री एक्स माइनस वन, ये हो गया। उसके बाद यहाँ पर गुणक चिन्ह लगाइए, फोर एक्स माइनस वन, ये हो गया आपका आंसर। इस प्रकार से आप सॉल्व करें। क्या करना है यहाँ पर, गुणनखंड करना है, ये गुणनखंड हो गया बच्चों, ये गुणनखंड कर दिया हमने, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसको इसमें भाग देना है, तो भाग देना आपको हम सिखा देते हैं। चलिए आ जाइए, कितना कितना लिखा है थोड़ा एक बार लिख लेते हैं, फिर हम सिखाते हैं आपको। कितना यहाँ पर थ्री एक्स की पावर फोर, उसके बाद माइनस फोर एक्स का, देखिए यहाँ पर क्या है ना यार, यहाँ पर स्पेस नहीं ज़्यादा, हम इसको रफ कार्य रफ में आकर बताएंगे, ठीक है। तो रफ में बताएंगे, आप लोग इसे रुके रहिएगा। आप लोग इस वीडियो को कमेंट कीजिएगा, सर इसका हल दीजिए एक से तेईस तक का, हम हल इसका रफ पर लेकर आएंगे बच्चों, ठीक है। देखिए इसमें लिखने में मज़ा नहीं आता और लिख भी नहीं पाते तो फिर मज़ा नहीं आता ना बच्चों। यहाँ पर देखिए आप पी के जगह पर जीरो रखना है एक बार, और पी के दर पर एक बार एक रख के मान ज्ञात करना है। चलिए एक का बता देता हूँ किस प्रकार से ज्ञात करना है। जैसे ध्यान दीजिए यहाँ पर कितना है, आ, जैसे मान लेते हैं ये वाला छोटा वाला कर देते हैं बस, एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो पी के स्थान पे यानी कि यानी कि जीरो, एक्स के स्थान पे जीरो रखोगे तो जीरो जीरो हो जाएगा, केवल माइनस एक बच जाएगा। अब अगर एक रखते हो, अब अगर एक रखते हो तो ये एक हो जाएगा, ये भी एक हो जाएगा, तो एक से कैंसिल होकर कितना बचेगा, जीरो। इस प्रकार से सॉल्व करना था बच्चों, मान रख के चेक कर लीजिएगा। अब देखिए दसवां क्वेश्चन हमारा क्या है, कार्तिक तल में किसी बिंदु पर स्थित निर्धारित करने वाली क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर रेखाओं के नाम। देखिए जो क्षैतिज रेखा होती है उसे बोलते हैं एक्स अक्ष बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, एक्स अक्ष बोलते हैं। जो ऊर्ध्वाधर रेखा होती है बच्चों यानी कि खड़ी खड़ी रेखा, उससे बोलते हैं बच्चों हम लोग क्या बोलते हैं जी, हाँ जी बताइए, वाई अक्ष बोलते हैं। क्या बोलते हैं, वाई अक्ष बोलते हैं। आप लोग इसे याद रखिएगा। और इनके प्रतिच्छेद बिंदु पर क्या है, उनके प्रतिच्छेद बिंदु का क्या नाम होता है, मूल बिंदु बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, मूल बिंदु बोलते हैं, मूल बिंदु बोलते हैं, जिनका निशान क्या होता है, जीरो कामा जीरो होता है बच्चों। जो प्रश्न यानी कि हमको लगता है यहाँ पर समझा सकते हैं, उन्हें समझा रहे हैं। बाकी जो प्रश्न थोड़ा मतलब यहाँ पर देखिए क्या है, जो प्रश्न थोड़ा मतलब यार क्या कहते हैं कि इसमें नहीं आ पाएगा उसको हम उस पर करते हैं, वो रफ पर करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर इसको बताना है किस चतुर्थांश में स्थित है, किन किन चतुर्थांश में। अभी हमने आपको चतुर्थांश बनाकर समझाया था, जो बच्चे ध्यान लगाकर दिल लगाकर पढ़ रहे होंगे वो कर लेंगे। अब देखिए क्या है, चौदह दुई कामा चार, दुई कामा चौदह से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण लिखना है बच्चों। इन सभी प्रश्नों को करिएगा, अदरवाइज हम तो हैं ही यार आप लोगों के लिए बताएंगे। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्रश्न को समझिए बच्चों, यहाँ पर ध्यान दीजिए, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। यहाँ पर, यहाँ पर के का मान ज्ञात करना है, यहाँ पर x बराबर इतना दिया है, y बराबर इतना दिया है, यहाँ पर मान रखना है। चलिए आपको बताते हैं किस प्रकार से मान रखना ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पर कितना है, दो। अब x का मान कितना दिया है, दो, चलिए ठीक है, प्लस y का मान कितना दिया है बच्चों, y का मान कितना दिया है, तीन। अब मान कितना दिया यहाँ पर, एक, एक गुणा कर दीजिए और बराबर का k, चलिए ठीक है, चार दो दूनी का चार और प्लस का तीन बराबर के। अब चार तीन सात, के बराबर सात, तो के बराबर सात आपका हो गया राइट आंसर। चलो टिक कर लेना, के बराबर सात आपका हो गया राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। दर्शाइए कि समांतर चतुर्भुज के दोनों विकर्ण उसके बराबर क्षेत्रफल वाले चारों चतुर्भुजों में बांटते हैं। देखिए अब हम प्रश्नों को नहीं सॉल्व करेंगे, अब हम डायरेक्ट आ रहे हैं रफ पर लेकर, ठीक है। तो बच्चों कमेंट जरूर कर दीजिएगा कि रफ पर हमें सोल्यूशन चाहिए, तो हम लोग आपको बहुत जल्दी रफ पर पूरा सोल्यूशन देने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, यहाँ तक देख लिए तो बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग यहाँ तक जो आ चुके हैं वो ज़रूर एक बार कमेंट कर दीजिएगा, सर छः से लेकर तेईस तक का हल हमें प्रोवाइड कराइए, छः से लेकर तेईस तक का, वो भी रफ पर। तो हम बच्चा एक भी लड़का और कोई कमेंट कर दिया तो हम पक्का लेकर आ जाएंगे, ठीक है बच्चों। चलिए हम लोग मिलते हैं फिर उसी वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद जय भारत। लेकिन, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि बार बार नहीं कहते। देखिए वीडियो देखते देखते आपको समय नहीं मिला होगा, इसलिए अब आप लोग वीडियो को यानी कि आप वीडियो रोक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दो। तो हम लोग मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद जय भारत।